अभी तक हमने सुना कि कैसे अहिल्या जब अपने स्कूल की बच्चियों को पहुंचाने दिल्ली जाती है तो एक कॉल गर्ल उसे अपने हॉस्टल ले जाती है और हॉस्टल की हेड होती है उसकी अपनी मल्लिका मासी। वहाँ से बचते बचाते किसी तरह वो रात बिताती है एक सिख परिवार के साथ और फिर वो कलकत्ता पहुँच जाती है। स्टेशन पर उसे लेने आए होते हैं गौरमोहन बाबू। अब आगे। अहिल्या घर पहुँची तो बच्चियों सी हुमक कर सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। इतने दिनों से छूटे नंदी की माया ने उसे फिर खींच लिया। फूलदान कैसे सूख रहे थे। बड़े से टब में जो उसने कमल मंगवा कर लगाया था, खूब खिलाया था, पर सीढ़ियों की चमकती रेलिंग धूल के अंबार से म्लान पड़ी थी। तस्वीरों के कांच पर मकड़ी के जाले, एक ओर से बरसाती की चिक शायद टूट कर नीचे लटक गई थी। उसे किसी ने बुरी तरह तोड़ मरोड़ कर एक कोने में ठूस दिया था। आले में लाल गमछे में बंधा दरबान का नाश्तादान झूल रहा था और पास ही पड़ा था नोनी बाला का पानदान। छी छी, कैसी दुर्दशा हो गई थी उस घर की, जो छूने से भी मैला होता था। ए जे दीदी, नोनी बाला ने भागकर उसके पांव छुए। गृह स्वामिनी की अनुपस्थिति में उसने कसकर स्वास्थ्य बनाया था। दोनों काले गाल फूलकर कुप्पा बन गए थे। नग्न काली गोल गोल भुजाएं काले कोबरा की पीठ सी चमक रही थी। क्यों ननी, पापा कहाँ हैं? अधैर्य से अहिल्या का स्वर और भी रूखा हो गया। साहब तो सहारनपुर गए हैं दीदी, आज भिनसारे लौटने की बात थी, अब शायद मेल से लौटेंगे। बाप रे बाप, कैसी सूख गई है हमारी दीदी। आइए आपका कमरा खोल दूं, सुबह से ही साफ कर दिया था मैंने। नोनी बाला अपनी स्वामी भक्ति का खूब बढ़ा चढ़ाकर प्रदर्शन कर रही थी। कोई तार तो नहीं आया ननी? देख तो पापा की ट्रे में जो तार हो सब ले आना। अहिल्या ने देखा कमरा झाड़ झूड़ नोनी ने खूब चमका रखा था। मेज पर मल्लिका की तस्वीर पर दृष्टि पड़ते ही उसके घर लौटने का समस्त उत्साह अचानक ठंडा पड़ गया। तस्वीर को उठाकर उसने अलमारी के ऊपर फेंक दिया। नोनी बाला ट्रे में बहुत से तारों की गड्डी लेकर आई। कर्नल के व्यवसाय संबंधी तारों का पुलिंदा नित्य ही तगड़ा आता था, पर अहिल्या को धरणीधर के तार आने की आशा थी। कहीं ऐसा न हो बेचारे अनजाने शहर में आकर भटकते रहें। एक तार उनके नाम का निकल आया, धरणीधर का ही था। बसंती के साथ मेल से पहुंच रहा हूँ। बसंती भी आ रही है, ओह कैसा आनंद आएगा। अहिल्या खिल गई। अचानक उसे गौरमोहन काका का ध्यान आ गया। बेचारे बात की पीड़ा बुलाकर उसे लेने स्टेशन पहुंचे थे और उन्हें घर आने की खुशी में एकदम ही भूलकर नीचे ही छोड़ आई थी। अरे ननी, भाग कर देख तो आ, काका बाबू अकेले नीचे क्या कर रहे हैं। उसने नोनी बाला को झकझोर दिया।
मुखे आगुन बूढ़ोर। बुढ़े के मुँह में आग। नोनी मन ही मन बड़बड़ाती जा रही थी। हम्म, करेगा क्या, खूब चढ़ा रहा होगा। साहब की अलमारी की एक चाबी अपने पास भी तो रखता है। नोनी नीचे गई तो देखा गौर मोहन बाबू की गाड़ी नहीं थी। अहिल्या को घर पहुंचाकर वे चले गए थे। अहिल्या नहा धोकर कर्नल के कमरे में गई। पिता का सिगार का धुआँ और शराब की मादक सुगंध पूरे कमरे में बस सी गई थी। तीन दिन से कर्नल कमरे से अनुपस्थित थे, पर फिर भी लग रहा था अभी अभी कोई उठकर गया है। दीवार पर मल्लिका की आदमकद तस्वीर लगी थी, जिसे चाहने पर भी अहिल्या अलमारी के ऊपर नहीं फेंक सकती थी। जिस साड़ी को पहनकर मासी ने यह तस्वीर खिंचाई थी, उसका रंग भी अब तक अहिल्या को याद है। हल्के बादामी अंडी रेशम की साड़ी में मासी ने जयपुर से चमकीली मिट्टी के सितारे बनवाए थे। जयपुरी बूटीदार जूतियाँ मखमली पायदान पर धरे मल्लिका तस्वीर में मंद मंद मुस्कुरा रही थी। हाथों में मोटे मोटे दो घुंघरू लगे कड़े थे। ब्लाउज की बाहों में उन दिनों के फैशन के मेल खाते झालरों के लटकन थे, जिनमें लगे छोटे छोटे मोती एक तस्वीर में स्पष्ट उतर आए थे। एक हाथ में बंधी घड़ी को एक घुटने पर धरकर मल्लिका ने उसका विशेष प्रयत्न से प्रदर्शन किया था। एक बार मल्लिका के जाने के कुछ ही दिन पश्चात कमरे की धूल झाड़ने में वह तस्वीर घर के नौकर बहादुर से नीचे गिर गई थी। पापा मारे क्रोध के बौरा गए थे। अहिल्या न होती तो शायद उस पर हाथ भी छोड़ बैठते। और आज जो अहिल्या उस असली तस्वीर को जमीन पर गिरकर चूर चूर होते देख आई है, पापा से कैसे कहे। पापा की दो तीन कमीजें उल्टी सीधी खूंटियों पर टंगी थी। अहिल्या ने उतार कर तहा दी। सिगार का डिब्बा खुला था। एक एस्ट्रे में न जाने कब से सिगारों का ध्वंसावशेष पड़ा था। सब साफ सूफ कर अहिल्या ने कमरा बंद कर दिया। धरणीधर और बसंती के लिए उसने अपना कमरा खाली कर दिया। वही सबसे हवादार और उजला कमरा था। वह पापा के कमरे की जाफरी में सो जाएगी। संध्या होने तक उसने पूरा घर सुव्यवस्थित कर लिया था। कर्नल के आने में तीन घंटे बाकी थे। तब तक क्यों न वह अपने मित्र मंडली से मिल आए। दौलत और अमिता तो उसे अचानक देखकर हक्की बक्की रह जाएँगी। अमिता को फोन करने पर पता चला कि वह कहीं बाहर गई हुई है और दौलत को फोन करने के लिए उसने रिसीवर उठाया ही था कि देखा द्वार पर रैक्सी खड़ा है। उस विदेशी युवक का मोहक व्यक्तित्व वास्तव में दर्शनीय था। किसी हैंडलूम के छापे की लाल पीली बचकानी टी शर्ट के खुले बटनों के बीच उसकी भूरी टैन छाती झांक रही थी। नीली आंखों को टिमटिमाता वह अपनी बच्चों की सी निर्दोष हंसी हंसकर हाथ अहिल्या की ओर बढ़ाकर स्वयं बढ़ाया। हेलो स्वीट हार्ट, देखो जैसे ही पता लगा तुम आई हो, मैं भागता चला आया।
धन्यवाद रेक्सी, पर दौलत को कहाँ छोड़ा है? बिना दौलत के रेक्सी से अकेले में बात करने में अहिल्या को जो हिचक हो रही थी उसका एक कारण था। रेक्सी की निर्दोष आंखों की मुग्ध चावनी उतनी निर्दोष नहीं थी। अभी भी अहिल्या के प्रति अपने अनोखे लगाव को भूल नहीं पाया था। तुम उत्तर जाओ चाहे दक्षिण, वह हंसकर बोला, तुम्हारा सौंदर्य किसी भी ट्रॉपिकल जलवायु से हार मानने का नहीं है। देख रहा हूँ दक्षिण की जलवायु तुम्हें माफिक आ गई है। अहिल्या ने बात पलटने को फिर दौलत का प्रसंग छेड़ दिया, जैसे वह उसे बार बार दौलत का नाम लेकर नई पत्नी के प्रति उसके कर्तव्य का ध्यान दिला रही हो। क्यों, दौलत को ऐसा क्या काम पड़ गया? रेक्सी ने माथा झुका लिया। उसकी मम्मी की हालत इधर बहुत खराब हो गई थी। रूसी को लेकर वह पिछले हफ्ते ही चली गई। मैं भी जाने को था, पर जानती हो अहिल्या, बीमारी से मैं बहुत घबराता हूँ, और ख़ासकर ऐसी बीमारी जिसमें बीमार तुम्हारी नज़रों के सामने ही बेबसी में मौत के नज़दीक खींचा जा रहा हो। कल मेरे कुछ मेहमान आ रहे हैं रेक्सी, मेरे ताऊजी की लड़की हैं। तुम्हें पोर्ट्रेट के लिए उससे सुंदर मॉडल भारत भर में नहीं जुटेगा। तुम जो वर्जिन मेरी का एक चित्र बनाना चाह रहे थे, वैसा ही निर्दोष स्वर्गीय चेहरा है मेरी बहन का। तुमसे भी सुंदर। रेक्सी ने निर्लज्ज होकर अहिल्या का हाथ थाम लिया। वह एक झटका देकर दूर खड़ी हो गई। क्रोध से उसका शरीर थर थर कांपने लगा। तुम्हें शर्म नहीं आती रेक्सी? दौलत जैसी पत्नी पाकर भी तुम्हारा विदेशी स्वभाव नहीं बदला। दौलत से विवाह हुआ तो मेरे पीछे, और यदि मुझसे विवाह किया होता तो शायद उसके पीछे भागते। तुम विदेशियों की यही बात मुझे जरा भी नहीं रुचती। और भी निर्लज्ज होकर रेक्सी ने सिगरेट का कश खींचा और धुआं अहिल्या के चेहरे की ओर फूंक दिया। अच्छा तुम ही बताओ अहिल्या, दूसरे की पत्नी किसे अच्छी नहीं लगती? मैं किसकी पत्नी हूँ? अहिल्या अभी भी खिड़की का पर्दा पकड़कर खड़ी थी। उसका स्वर खींच से तीखा हो गया। नहीं हो तो क्या हुआ, होने तो जा रही हो। इसी से तुम्हारा आकर्षण और बढ़ गया है। जानता हूँ कि फिर शायद कभी देखने को भी नहीं मिलोगी। किसकी पत्नी होने जा रही हूँ, क्या मैं सुन सकती हूँ? अवश्य अवश्य। तुम्हारे ही पापा ने दौलत को बताया था कि उन्होंने तुम्हारी सगाई कर दी है। पहाड़ का ही लड़का है, फॉरेन सर्विस में है, बाप चोटी के राजनीतिज्ञ हैं। तुमसे पूछने की उन्होंने कोई ज़रूरत नहीं समझी। हमारे यहाँ की लड़की होती तो बाप को इसी बात पर झाड़ कर रख देती, पर तुम्हारे भारत में शायद लड़की की भावनाओं को अभी भी कोई मान्यता नहीं दी जाती। सोच रहा हूँ तुम्हारा एक पोर्ट्रेट बनाऊंगा इस बार। जंजीरों से जकड़ी हुई एक सुंदरी गुलामों के बाजार में बेची जा रही है। Please shut up Rexy. Ahilya उस उद्दंड विदेशी युवक के गोरे गालों पर तमाचा धरने को व्याकुल हो उठी, पर उसी क्षण पर्दा खोलकर नन्ही बाला हाँफती हाँफती आ गई। दीदी साहब आ गए हैं, साथ में एक और साहब हैं, आपको बुला रहे हैं। अहिल्या उठी और बिना रेक्सी से कुछ कहे सीढ़ियां उतरने लगी। पीछे पीछे रेक्सी भी उतरने लगा। अहिल्या का चेहरा क्रोध से तमतमाया हुआ था, आंखें डबडबाई थीं और वह सामने खड़े कर्नल को पहले देख ही नहीं पाई।
यही है मेरी बेटी अहिल्या। यह सर्वेश्वर है बेटी, बड़ा होनहार बेटा है कुमायूं का। फॉरेन सर्विस में निकला है, सहारनपुर में मुझे मिला तो मैं खींच लाया। ये रैक्सी है, हमारा एक विदेशी अतिथि। अभी अभी इसने अहिल्या की एक सखी से विवाह किया है। अच्छा बेटी, अब बतलाओ कैसी रही तुम्हारी नौकरी? कर्नल ने एक मोटे कुशन को खींचकर पीठ से टेक लिया और दोनों पैर लंबे कर बड़ी आत्मीयता से और स्नेह से सर्वेश्वर को पास बैठा लिया। रैक्सी खड़ा ही रहा। कर्नल ने उसे भी बैठने का इशारा किया तो वह हंसकर बोला, नहीं मैं चलूँगा पापा, एक मित्र ने आज डिनर पर बुलाया है। अच्छा अहिल्या, सो लॉन्ग। तुमने मुझे एक नए पोर्ट्रेट का वचन दिया है, वही जंजीर वाली, भूलना नहीं। वह फिर दुष्टता से मुस्कुराकर अपनी गोरी लाल हथेली हिलाता चला गया। अहिल्या कर्नल की पहेली समझ नहीं पा रही थी। कौन है ये सर्वेश्वर? अचानक पापा से इसका कहाँ परिचय हुआ और भला कलकत्ता कैसे चला आया? कितना कुछ सोचा था उसने बसंती के आने पर खूब आनंद से दिन कटेंगे। धरणीधर जीजा के हास परिहास की रसवंती धारा उसके शुष्क बन गए हृदय को रसाप्लावित कर देगी और अचानक दाल भात में मूसरचंद या हजरत आ टपके। जाओ बेटी, जल्दी से चाय भिजवाओ, सर्वेश्वर मेरे कमरे में ही सोएगा, एक पलंग वहाँ लगवा देना। इसके पिता मेरे सहपाठी रह चुके हैं और यह उससे भी अधिक मेरा बेटा है। क्यों भाई, है ना सर्वेश्वर? अहिल्या ने देखा सर्वेश्वर बिना किसी संकोच के उसे ही घूरे जा रहा है। आपकी कृपा है, उसने कहा और अपनी पतली मूछें अकारण ही उमेटने लगा। अहिल्या चाय लगाने गई तो उसकी रुलाई फूटी पड़ रही थी। किसे ले आया पापा? कहीं रैक्सी सच ही तो नहीं कह रहा था? एक बार इस लड़के का उल्लेख पापा ने अल्मोड़े में भी तो किया था। हो न हो यह तीन तीन एमपी की पुत्रियों को नापसंद करने वाला वही व्यक्ति था जिसके पीछे पापा बुरी तरह लट्टू थे और जिसके पिता ने एक बार बसंती का रिश्ता भी बड़ी बेरुखी से फेर दिया था। अहिल्या ने चाय लगवाकर बड़ी रुखाई से बाहर भिजवा दी और स्वयं अमिता के यहाँ जाने के लिए तैयार होने लगी। देख लेगी वह पापा की इस ज्यादती को, क्या वह कोई भेड़ बकरी है जिधर चाहा हाँक दिया। अहिल्या, अरे भाई क्या कर रही हो बेटी, चाय बनाओ आकर। कर्नल का स्वर सुनकर वह फिर बौखला गई। जाए बिना मुक्ति नहीं मिलने की, यह सोचकर वह कुछ जोर जोर से ही द्वार बड़बड़ाती चाय बनाने पहुंची। क्षण भर में ही साड़ी बदलकर आने का सम्मान सर्वेश्वर ने अपने लिए ही बटोर लिया। अभी अभी तो गुलाबी साड़ी पहनकर आई थी और अभी अभी एकदम रेशमी साड़ी। अहिल्या ने भी देख लिया कि सर्वेश्वर कभी दोनों घुटने पास पास लाकर बजा रहा था, कभी कंधे उचकाकर टाई का नॉट ठीक कर रहा था। उसकी चौरस अंगुलियों में से एक में बड़ा सा पुखराज था, दूसरी में गोमेद, जिन्हें वह बार बार मोड़ता मरोड़ता हृदय की उत्तेजना को व्यक्त कर रहा था। लग रहा था कुछ कहने को अपनी प्रतिभा, अपने कुशल डिप्लोमेट की शिक्षा को वह सोने की तश्तरी में अपने हृदय के साथ भेंट करने को अधीर हो रहा है। चीनी कितनी लेंगे? अहिल्या ने नीचे ही दृष्टि कर पूछा। एक ही चम्मच दीजिए। वह प्याला लेने तपाक से बढ़ गया। मुझे चीनी बहुत कम लेने का अभ्यास है। असल में मैं बचपन से ही बाहर रहा हूँ और वहाँ हमारी एक गुजराती नौकरानी थी, वह मीठा खाने पर लगा देती थी घोर प्रतिबंध, फिर कम मीठा खाने की आदत अभी तक रह गई। कहकर वह अपनी राजसी बचपन का झूठा आंशिक परिचय देकर परम संतुष्ट हो फिर अपनी पतली मूछें उमेटने लगा। अहिल्या बड़ी रुखाई से उठ गई। पापा, मुझे जरा डॉली से मिलने जाना है। ननी को सब समझा गई हूँ, वह खाना बनवा लेगी। मुझे शायद डॉली खाना खिलाए बिना छोड़ेगी नहीं। कर्नल पहले कभी अहिल्या के स्वच्छंद जीवन पर शासन का अंकुश नहीं मारता था, पर आज उसे अतिथि की अवहेलना कर उसका चला जाना अखर गया। क्यों, क्या डॉली से कुछ खास काम है? ना हो तो फोन पर बात कर लो, सर्वेश्वर आया है। थोड़ा उसे हमारा बाग दिखला लाओ। वह जो गौर मोहन ने दमिश्क के गुलाब की कटिंग लगा दी थी वह भी दिखा लाओ। सर्वेश्वर, एकदम रेयर गुलाब है, इतना बड़ा कि समझो बंद गोभी का फूल। अच्छा? सर्वेश्वर कर्नल की हर बात में डूब जाने को तत्पर था। हमारे बाबूजी को भी गुलाब से बेहद प्रेम है। हमारे बाग के गुलाब की कटिंग दूर दूर तक जाती थी। साहब, मुझे खुद गुलाब बेहद पसंद है, इसलिए नहीं कि वह नेहरू जी का बटन होल पुष्प है। फिर वह अपनी सामान्य सी रसिकता पर स्वयं ही एक बनावटी हंसी हंसकर मूछें उमेटने लगा। मूछें उमेटना शायद उसे गुलाब के पुष्प से भी अधिक प्रिय था। बार बार उसका हाथ जाने अनजाने मूछों पर ही जाता था। सर्वेश्वर सुदर्शन नहीं तो बदशक्ल भी नहीं था। उसका चौरस काठी का शरीर खूब भरा भरा था। अंगुलियां किसी कलाकार की नहीं, किंतु एक यथार्थवादी स्थिर चित्त पुरुष की थी। पंजे की पकड़ एक बार मनचाही वस्तु को पाकर सहज में छोड़ने वाली वस्तु नहीं थी। आंखें छोटी पर बुद्धि की चमक से जुगनू सी चमकती रहती थी। माथा चौड़ा था, था। पर बालों के एक ऐसे प्राकृतिक व्यूह से घिरा था कि देखने में उतना प्रभावशाली नहीं लग पाता था। नाक तीखी और सुडौल थी, पर ओंठ इतने पतले थे कि उसकी सामान्य सी स्मित रेखा भी उनका अस्तित्व ही विलीन कर देती। उसका रंग काश्मीरियों सा सुर्ख था और दांत मोती से उजले थे, जिन्हें वह जानबूझकर ही बार बार अपनी निरर्थक हंसी के दर्पण से झलकाता रहता था। सर्वेश्वर स्वभाव का दंभी था और उसका अहंकार उसकी चाल ढाल हाव भाव में प्रतिक्षण प्रतिबिंबित हो रहा था। पिता के रक्तचाप का ध्यान कर अहिल्या उनका मन रखने को बैठ गई। थोड़ी देर में बाग देख लेंगे पापा। हाँ हाँ, अभी क्या ऐसी जल्दी है। सर्वेश्वर सतर्क होकर बैठ गया। अभी तो मैं कल भी यहीं हूँ, परसों मेल से जाऊंगा। क्यों, क्या परसों जाना जरूरी है? कर्नल ने बड़े स्नेह पगे स्वर में कहा। जब आए हो तो दो तीन दिन और बने रहते। गौरमोहन से कहकर तुम्हें आसाम की ओर शिकार को ले चलते, पर वह बेचारा खुद परेशान है। आधा कारोबार बेचारे का तेजपुर में था और आधा डिगबोई में। ओ आई सी, पर अब तो कोई भय नहीं है साहब। सर्वेश्वर बार बार कनखियों से अहिल्या की ओर देख रहा था, जैसे एक बार देखकर उसे मनचाही तृप्ति नहीं हो पा रही थी। युद्ध तो बंद हो गया है, पर अब चीनी कुछ नहीं करेंगे। जितना करना था उतना कर चुके, अब क्या खाक करेंगे? अहिल्या का अभद्र खींचा स्वर सुनकर कर्नल का चेहरा भारी हो गया। क्या बात है बेटी, आज कुछ मूड खराब है क्या? स्नेह से उसकी पीठ थपथपाकर पूछा। नहीं पापा। अहिल्या ने अपनी क्षणिक उत्तेजना पर स्वयं लज्जा का अनुभव किया। धरणीधर जीजा का तार आया है पापा, कल बसंती को लेकर पहुंच रहे हैं। वाह, यह तो बड़ी अच्छी खबर सुनाई। तुम तो जानते होगे धरणीधर को, बड़ा सुशील दामाद मिला है दद्दा को। भगवान ने चाहा तो पहाड़ के डॉक्टर जोशी की तरह कुमायूं का नाम रोशन करेगा। सुना है अभी से उसकी सर्जरी की बड़ी धाक है। जी मैं नहीं जानता, असल में पहाड़ में बहुत कम रहा हूँ, बचपन बाहर ही बीता, फिर बाबूजी कश्मीर में पोस्टेड थे। सर्वेश्वर ने अपने अहम के भाले से अहिल्या को फिर कोचने की चेष्टा की, पर वह निर्विकार स्थिर मुद्रा में बैठी रही। आओ तुम्हें अपना कमरा दिखा दूँ। मैं जब तक ऑफिस का काम निपटा लूँ, तुम मजे से हाथ मुँह धोकर आराम करो। सर्वेश्वर फौजी कायदे के साथ खड़ा हो गया और दोनों हाथ पीछे बांधकर नपे तुले कदमों से ऐसे चलने लगा जैसे किसी फौजी टुकड़ी का निरीक्षण कर रहा हो। अपनी दम्भी दृष्टि से कर्नल के दीवान खाने के वैभव को नापता वह कभी पारखी कला मर्मज्ञ की भांति कर्नल की तस्वीरों को रुक रुक कर बड़े ध्यान से देखता, कभी कर्नल की परिमार्जित कलात्मक रुचि की प्रशंसा कर कहता, वाह, अद्वितीय संकलन है आपका। मेरे पास भी कुछ मेवाड़ और बूंदी किशनगढ़ शैली के अप्राप्य चित्र हैं। बाबूजी को लिखूंगा कि आपको भेज दें। उसे अपने कमरे में छोड़कर कर्नल पुत्री के कमरे की ओर बढ़ गया। अहिल्या बेटी। अहिल्या पिता का कंठस्वर सुनकर उठी नहीं, अखबार पढ़ती रही। अहिल्या, मुझे तुमसे कुछ कहना है। लग रहा था कर्नल का स्वर बहुत थका हुआ है और कहीं दूर से आ रहा था। सर्वेश्वर के पिता को मैंने तुम्हारे रिश्ते के लिए हाँ लिख दिया है। मैं जानता हूँ कि तुम एक समझदार लड़की हो। तुम्हें मैंने ऐसी शिक्षा दी है कि मेरी आज्ञा का उल्लंघन तुम कभी नहीं करोगी। कुछ रुककर कर्नल अंग्रेजी में बोलने लगा, तुम्हें मैंने बतलाया नहीं बेटी, मेरी आर्थिक अवस्था अब उतनी सुविधा की नहीं है। कितने ही उद्योगपतियों पर कीचड़ उछाली जा रही है। कब मैं भी उस चपेट में आ जाऊं कह नहीं सकता। मेरा क्या है, मैं अकेला जीव हूँ, जिधर चाहूँ निकल जाऊंगा, पर तुम्हारा ध्यान आते ही मेरी नींद, भूख, प्यास भाग जाती है। कर्नल का कंठस्वर थोड़ी देर तक रुंध गया। अहिल्या मेरी बच्ची। बड़े प्यार से उसके माथे पर हाथ फेरते वह चुप बैठे रहे। फिर उन्होंने धीरे धीरे कहना आरंभ किया, गौर मोहन मेरा सच्चा दोस्त है। कैसी भी विपत्ति पड़े वह मुझे उबार लेगा। पर मैं चाहता हूँ कि किसी भी विपत्ति के आने से पहले मैं तुम्हें किसी योग्य पात्र के हाथ में सौंप दूँ और सर्वेश्वर से अधिक योग्य लड़का मुझे कभी मिल भी नहीं सकता। उसका पिता शिरोमणि तुम्हें पलकों पर बिठाकर रखेगा। भगवान ने चाहा तो दो तीन वर्षों में ही वह मुख्यमंत्री बन जाएगा। ऐसा योग्य और प्रतिभाशाली व्यक्ति है। और फिर एक बात और है बेटी, मैं चाहता हूँ कि तुम्हारा विवाह अपने ही समाज में हो और हमारे समाज में सर्वेश्वर ही सबसे जगमगाता रत्न है। कुछ ही दिनों में वह फर्स्ट सेक्रेटरी के पद पर पहुंच जाएगा।
तुम्हें तुम्हारी वे सब सुविधाएँ मिलती रहेंगी जिनका तुम्हें अभ्यास है। मैं देख रहा था कि तुम सर्वेश्वर से बड़ी रुखाई से बोल रही थी। मुझे तुमसे बहुत आशा है बेटी। अहिल्या का गला भर आया। पापा, क्या आप मुझसे एक बार पूछ नहीं सकते थे? वह कहना चाह रही थी, पर जब तक वह तटस्थ होकर कुछ कहने का साहस बटोर पाई, कर्नल एक बार और उसकी पीठ थपथपाकर चला गया था। रात को खाना लगाकर ननीबाला उसे बुलाने आई तो अहिल्या ने कहा, वह आज कमरे में ही खाएगी, उसकी तबीयत ठीक नहीं है। नहीं दीदी मनी, आपके पैरों पड़ती हूँ, मेज पर ही चलिए, साहब ने मुझसे कहा है दीदी को बुला लाओ, वही मुर्ग काटेंगी, आप नहीं चलेंगी तो मुझ पर बिगड़ेंगे। अहिल्या बड़ी अनिच्छा से उठ गई। अच्छा दीदी, हंसती हंसती ननीबाला उसकी साड़ी की सिलवटें खींच खींच कर ठीक करती हुई बोली, बताइए तो हमारे नए जमाई बाबू हैं ना, आहा कैसा राजपुत्र का सा रूप रंग है, सुना बहुत बड़े अफसर हैं। अहिल्या ने उग्र दृष्टि से उसकी ओर देखा और भड़बड़ा कर चली गई। बाप रे बाप, ननीबाला अपने आप बड़बड़ाने लगी, ऐसा दिमाग है, अब देखें राजकुमारी की ससुराल में कैसे निपती है, रंग रूप है ना, इसी का गुमान है, बेचारी नन्ही क्या कम है। वह साड़ी का आंचल गिराकर अहिल्या के ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी हो गई। मालकिन खाना खाकर देर से लौटेंगी, इसी से खाने के पहले ननीबाला नित्य जी भरकर श्रृंगार कर लेती थी। पहले उसने दीदी का पाउडर ब्लाउज के भीतर छिड़का, फिर एक अखबार का टुकड़ा फाड़कर खूब स्नो लेकर पुड़िया बनाकर आंचल की छोर से बांधा। चांदी की मूठ का ब्रश अपने सुचिक्कन काले केशपाश पर फेरा, यूडिकोलोन की शीशी उठाई, पर फिर न जाने क्या सोचकर रख दी। बाप रे बाप, ऐसी तेज खुशबू पाकर दीदी उसकी चोरी पकड़ लेंगी। वैसे उसका नवीनतम प्रेमी दरभंगा का बिरजू दरबान उसकी इसी विदेशी सुगंध से दासानुदास बन गया। क्यों रे ननीबाला, थोड़ा मेरे लिए भी ले आना एक दिन, उसने अनुनय भरे स्वर में याचना की थी। मरा भागे, तू क्या करेगा भला उससे, ऐसी वैसी चीज थोड़ी ना है, पंद्रह रुपए की शीशी आती है, मछली से बसाते पोखर तालाब में नहाओ तब भी इसकी सुगंध नहीं जाती। पूछती है मैं क्या करूँगा? अरे अपनी मूछों में मलूंगा। उसने अपनी ऊपर को यत्न से मरोड़ी गई मूछों पर बड़े प्रेम से ताव दिया था। हाय हाय मैं मर गई, कहता है मैं मूछों में मलूंगा। ही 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 ही। ननीबाला प्रेमी की रसिकता पर हंसते हंसते दोहरी हो गई। उस दिन वह शायद बिरजू का मूछों पर यूडिकोलोन मलने का स्वप्न पूरा भी कर देती, पर न जाने कहाँ से यमदूत सा महाराजा आ गया। यहाँ बैठी है पटरानी, अरे चौके में लोहिया बनाने को कहा था मैंने, छिनाल कहीं की, तेरी कीर्ति साहब के सामने खोल दूं तो एक मिनट नहीं टिकने पाएगी। जा जा, बड़ा आया है मुझे हटाने वाला, देख नहीं रहा है दीदीमणि का कमरा ठीक कर रही हूँ। मुँह के दीदे फूटे हैं, दिखे कहाँ से? और जोर जोर से अहिल्या का लगा लगाया बिस्तर फिर से झटक पटक कर बिछाने लगी। कर्नल की विराट अट्टालिका असंख्य चरित्रहीन नौकर नौकरानियों का अड्डा बन गई थी। स्वामी के साथ मल्लिका जिस निर्लज्जता से आधी आधी रात घूम घाम कर उसी के कमरे में पड़ी रहती थी, उसी की आड़ में गृह के नौकर चाकर खूब मनमानी करते। उत्कोच का दरिया दिन रात बहता रहता। महाराज नौकर को खिलाकर मुंह बंद करता, नौकर घर की नौकरानी के इशारे पर नाचते। घर की भेदिन ननीबाला पर ही मल्लिका सबसे अधिक विश्वास करती थी। उसी ने उसकी सोने की लंका छार कर दी। अहिल्या चार का सौदा मंगाती तो वह दो अपनी गांठ में बांधती। कर्नल की अलमारी से खूब दामी दामी विदेशी शराब की बोतलें चुरा चुरा कर बाजार में बेचती। फिर भी उसके पाप का घड़ा छलछलाता ही रहता, फूटता नहीं। अहिल्या का बिस्तर लगाकर वह खाने के कमरे की ओर से मेज की बातें सुनने लगी, पर साहब लोग प्रायः अंग्रेजी में ही बातें कर रहे थे, इसी से उसके पल्ले कुछ पड़ा नहीं। ऊब कर वह उठकर भीतर चली गई। अहिल्या मेज पर पहुंची तो कर्नल और सर्वेश्वर उसका इंतजार कर रहे थे। कर्नल ने अपना वह डिनर सेट निकलवाया जिसे वह विशेष अवसर पर ही निकालता था। अहमद के बनाए मुर्ग की खुशबू से सर्वेश्वर के डिप्लोमेट नथुने भी फड़क रहे थे। बड़ी बड़ी बताशे सी हल्की चपातियां एक धप धप करते सफ़ेद नैपकिन में लिपटी थी। दिल पसंद कबाब की बोटी बोटी फड़क रही थी। सीकची और कोफ्ते, कोरमा और बिरयानी से खुशबूदार धुआं धीमा धीमा उठकर झालरदार झाड़ फानूसों को चूम रहा था। लच्छेदार प्याज पर लाल सॉस की रेखा टेढ़ी मेढ़ी होकर प्रश्न का चिन्ह सी बन गई थी। अहमद यह सूप लाजवाब बनाता है सर्वेश्वर। कई खानसामों ने इसके सामने घुटने टेक दिए, पर पट्ठे ने अपना राज नहीं बताया। वाह! एक घूंट पीकर सर्वेश्वर ने सूप की महिमा के वर्णन के लिए उचित शब्द ढूंढने को आंखें मूंद लीं। बहुत बढ़िया है। सचमुच ऐसा जायकेदार सूप मैंने एक बार भी पिया है, याद नहीं पड़ता। जेब से रुमाल निकालकर उसने अपनी पतली मूंछों को ऐसे बचा बचा कर पोंछा जैसे वह पेंटिंग ब्रश से खींची गई ताजी रंग की रेखाएं हों, जरा भी हाथ हिला तो मिट जाएंगी। फिर अपने पिरामिड रुमाल की तहें जांघ पर रखकर उसने ठीक। फिर कनखियों से अहिल्या को देखा कि उसने उसका सत्रह रुपये का विदेशी रुमाल देखा या नहीं। फिर हल्के से खांसकर रुमाल जेब में धरकर एक प्लेट सामने खींच पैंट संभालता तनकर बैठ गया। सर्वेश्वर को गोश्त बहुत पसंद है, इसी से मैंने सब गोश्त की डिशेस ही बनवाई हैं। क्यों सर्वेश्वर, ठीक बना है भाई? क्या बात है साहब, समझ में नहीं आ रहा है कि क्या खाऊं क्या छोड़ूं। सर्वेश्वर पहली बार झूठ नहीं बोल रहा था। सचमुच ही वह एक से एक बढ़िया चीज़ें देखकर हड़बड़ा गया था। उसके पिता गोश्त के शौकीन थे, पर बड़े से पहाड़ी पतीले में गोश्त को बिना मिर्च मसाले से एक प्रकार से आलू की सब्जी की ही भांति चढ़ा दिया जाता था। दूर से उसकी सनातनी अम्मा हल्दी धनिया पीस कर छोड़ देती। छूना तो दूर, कभी पतीले तल की आँच बुझ जाती तो वह फूंक भी नहीं मारती थी। जब जब गोश्त बनता, अम्मा बड़बड़ा कर आसमान सिर पर उठा लेती थी और बार बार उनकी तामसी प्रवृत्ति को कोसती रहती थी। पहाड़ की ठंडक में गोश्त घंटों पकने पर भी गल नहीं पाता था और अंत में गलने की आशा छोड़कर सर्वेश्वर पतीले का ढकना उतार तीन चार गर्म बोटियां उदरस्थ कर लेता। उसके तीनों भाई बहन उसकी बदनीयत की शिकायतें गला फाड़ कर करने लगते तो वह चट से अपने मुंह से बोटी का सामान्य सा छिचड़ा चिचोड़ कर तीनों में बांट उनका मुंह बंद कर देता। सर्वेश्वर के पिता कचहरी में अर्जी नवीस थे। टूटी कमानी का चश्मा कान पर चढ़ाए वे पहाड़ी लाल भात के साथ अधकच्ची उड़द की दाल या पालक सरसों का हरा साग खाकर ही नित्य कचहरी जाते। सामान्य सी आय से उनके परिवार का चीनी चाय का ही खर्चा चल पाता था। बचे खुचे समय में वे पूजा पाठ और दयालु यजमानों की कृपा का सहारा लेकर परिवार की गाड़ी किसी प्रकार ठेल लेते थे। लड़कों में सर्वेश्वर सबसे तेज था। बचपन से ही उसकी कुशाग्र बुद्धि से पिता को आशा बंधी थी। फिर धीरे धीरे उनके दिन फिरने लगे। सर्वेश्वर के पिता शिरोमणि पंत खद्दर पहले से ही पहनते थे। 1942 में एक दो बार जेल भी हो आए। ईश्वर कृपा से एक आध लाठी भी उनके सिर पर पड़ गई थी। उसी लाठी के घाव का सीजर के धान की भांति प्रदर्शन कर उन्होंने जनता जनार्दन को जीत लिया। आज़ादी मिली तो उन्हें बृहस्पति की दशा आ गई। उनके एक मित्र सहारनपुर में थे। चावल की एक बहुत बड़ी मिल में उन्होंने शिरोमणि को बुलाकर अकाउंटेंट रखवा दिया। तीन चार साल वहां रहकर ही शिरोमणि ऊब गए। स्वदेश की समृद्धि सुनकर एक बार वहीं जाकर भाग्य आजमाने को वह ललक उठे। वहां पहुंचे तो उनके सिर का घाव फिर काम आ गया। सर्वेश्वर फॉरेन सर्विस में आया तो उनकी सौभाग्य मदिरा का प्याला लबालब छलक उठा, किंतु उसका नशा भी उन पर धीरे धीरे चढ़ता जा रहा था। प्रभुता के मद ने उनके पिछले दरिद्र जीवन पर विस्मृति का मोटा काला पर्दा डाल दिया था। उनकी फूहड़ सी पत्नी, जिसे कभी नाक पोंछने का भी शऊर नहीं था, कई महिला समितियों की प्रधान थी। उनकी एकमात्र पुत्री का विवाह चीफ इंजीनियर के पुत्र से हो गया था। दोनों पुत्र जमालपुर से इंजीनियर बनकर निकलने ही वाले थे और तीनों बेटों के लिए उनके पूर्व परिचित यजमान प्रभुओं की अनेक अर्जियां आ चुकी थीं। किसी की पुत्री एमए कर चुकी थी, कोई अंग्रेजी कॉन्वेंट शिक्षिता थी, किसी के बाप के सेब के बगीचे थे, किसी की नैनीताल में बीसियों कोठियां थीं, पर शिरोमणि की आंखों में तो एक ही कन्या बसी थी और वह थी अहिल्या। बसंती के विवाह के दिन कन्यादान के कमरे में उसे देखकर उन्हें मन ही मन उसे बहू बनाकर लाने का संकल्प आ गया था। एक दो बार कर्नल ने टाल दिया, पर जब लड़के को देखा तो उन्हें एक ही नज़र में पसंद आ गया। फिर सर्वेश्वर में पसंद न आए ऐसा कोई दुर्गुण भी नहीं था। एक दुर्गुण था तो यही कि उसके पिता का पिछला जीवन बहुत महिमामय नहीं था। पर संसार भूत, भविष्य और वर्तमान में भविष्य और वर्तमान का ही लेखा रखता है। शिरोमणि का पलड़ा इन दोनों की दृष्टि में रखते हुए यथेष्ट रूप से भारी था। कर्नल पर जो आपातकालीन बादल का टुकड़ा इधर मंडराने लगा था, उसे दूर करने में भी वे भावी समधी से बहुत कुछ आशा कर सकते थे। शिरोमणि का बड़े बड़े मंत्रियों से याराना था। कई परिचित उद्योगपतियों की गर्दन उसने अपनी एहसान के गुरुतर बोझ से दबाकर रख दी थी और उन्हीं दबी गर्दनों पर पांव रखते वे धड़ल्ले से दिन पर दिन उन्नति के शिखर की ओर बढ़ते जा रहे थे। सर्वेश्वर को लड़की पसंद थी, यह उसके पिता ने लिखा था। बसंती के गौने के दिन हमारे सर्वेश्वर ने भी आपकी गुणी कन्या को देखकर मुझे अपनी स्वीकृति दे दी है। आशा है अब आप इस शुभ कार्य में विलंब नहीं करेंगे। कर्नल ने एक पल भी व्यर्थ के तर्क वितर्क में बर्बाद नहीं किया। उसी समय अर्जेंट तार कर स्वीकृति दे दी थी। सहारनपुर गए तो उन्हें अचानक सर्वेश्वर कहीं दिख गया। किसी मित्र के विवाह के जलसे में आया हुआ था। बड़ी विनम्रता से उसने कर्नल के पांव छुए तो उन्होंने गदगद होकर छाती से लगा लिया। यही नहीं, चलने लगे तो बड़े आग्रह से उसे भी अपने साथ लेते आए। अहिल्या की पसंद नापसंद का प्रश्न ही नहीं उठता था। एक बार रैक्सी का बहुत आना जाना कर्नल को कुछ अखरने लगा था, पर जब से उसकी शादी दौलत से हो गई कर्नल निश्चिंत हो गया था। अब अहिल्या के परिचित युवक मित्रों में कोई भी ऐसा नहीं था जिससे उन्हें किसी प्रकार की आशंका होती। रोनी ने पी पिलाकर अपनी हालत इतनी गिरा ली थी कि उसके पिता आकर उसे अपने साथ विदेश उठा ले गए थे। रूसी को अहिल्या पसंद कर ही नहीं सकती थी। समीर की सगाई डॉली से हो चुकी थी। सर्वेश्वर में अभी से कुछ अफसरी खटका था। एक दो बार विदेश हो आने से उसकी पिछले दिनों की हीन भावना भी समुद्र में बह धुलकर पुछ गई थी। अब वह बड़े एक्सेंट से अंग्रेजी बोलता था और अपने विदेश के सिले सूटों में सीना तान कर चलता था। दूसरे दिन कर्नल उठा भी नहीं था कि अहिल्या कार लेकर बसंती धरणीधर को लेने चली गई थी। जब वह उठा तो वह उन्हें लेकर आ गई थी। नंदी की महिमा और वैभव को बसंती अपनी सरस भोली आंखों को फाड़ फाड़ कर देखती ही रही। बाप रे बाप, कितना बड़ा मकान है कक्का का, कैसे रहती हो तुम अकेली? उसने अहिल्या से पूछा। अकेली कहाँ है? धरणीधर ने बीच ही में टोक दिया। साली जी हमारी छिपी रुस्तम है, अकेली ना रहे, इसी से तो ढूंढ ढांड कर कक्का ने एक रत्न मंगवाया है। अहिल्या लाल पड़ गई, पर कैसा आश्चर्य, उस सरल व्यक्ति के परिहास की कड़ी चोट भी उसे कुछ नहीं कर पाती थी। सच अहिल्या? बसंती साड़ी संभालती सीढ़ियां चढ़ते चढ़ते थमक कर खड़ी हो गई। आए हैं क्या सर्वेश्वर? हाँ जी हाँ, कह जो रहा हूँ। तुम्हें पसंद नहीं किया तो क्या, तुम्हारी बहन को तो देखने से पहले ही पसंद कर लिया। शायद कक्का का यह मकान पहले देख लिया होगा पट्टे ने।
धरणीधर ने वाक्य पूरा भी नहीं किया था, सर्वेश्वर स्वयं न जाने कहाँ से ड्रेसिंग गाउन डाले हंसता खड़ा हो गया। मकान तो मैंने नहीं देखा था, वह हँसते हँसते ही बोला, पर इन्हें अवश्य देख लिया था। धरणीधर ने हतप्रभ होकर हाथ जोड़कर कहा, क्षमा कीजिएगा, यह मेरी इकलौती साली है, इसी से इनसे मेरा इसी स्तर का हँसी मजाक चला करता है। आपसे बहुत पहले असल में मैंने इन्हें पसंद किया था, पर भाग्य हो तब न। छी जीजा जी, आप क्या जरा भी नहीं बदले। अहिल्या का सकुचाकर छुई मुई सा झुक जाना सर्वेश्वर को मुग्ध कर गया। हा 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 हंसता वह धरणीधर का हाथ पकड़कर ऐसे सीढ़ियों से ऊपर खींच लाया जैसे वह बहुत ही पुराना परिचित मित्र हो। बसंती सर्वेश्वर को पहले भी देख चुकी थी। जब उसकी सगाई की बातें उसके साथ चली थी, वह किसी बहाने उसे देख आई थी। यही नहीं, चौड़े चौड़े कंधे और गोरे गोल मुँह वाले उस युवक ने उसे कुंवारी रातों के कई मीठे सपने दिखाए थे। उसकी उसी गोमेद की अंगूठी का रंग भी उसे कंठस्थ था। यही नहीं, जब उसकी अम्मा बरामदे में बैठकर जोर जोर से सर्वेश्वर के पिता शिरोमणि की धूर्तता का सस्वर पाठ करती कह रही थी, पसंद नहीं आई मेरी लड़की तो बात बना दी, अब देखूं किस लखपति की राजकन्या लाता है, लखपति की ही कन्या लाया आखिर। कर्नल के कमरे में उन्हें लेकर अहिल्या पहुंची तो उसे सहसा ध्यान आया कि पापा के कमरे में मल्लिका की आदमकद तस्वीर का क्या होगा, सरला बसंती क्या सोचेगी। पर पहुंचते ही उसने देखा दीवार खाली थी। दूरदर्शी कर्नल की भतीजी और धरणीधर का ध्यान आया या भावी जमाता का, उन्होंने तस्वीर उठाकर कहीं बंद कर दी थी। बसंती उनके पैर छूकर सकुचाकर अहिल्या के पास बैठ गई। इस बड़े से मकान की सज धज से डरी सहमी वह बुरी तरह झेप रही थी। अभी अभी वह लखनऊ से अपनी ससुराल होकर आई थी। नैनीताल के ससुर गृह के मकान के बाद उसे कक्का की भव्य कोठी किसी राजा के महल सी लग रही थी। बड़ा अच्छा किया तुमने धरणीधर, बसंती को ले आए, इसी बहाने सर्वेश्वर से भी तुम्हारी भेंट हो गई। मुझे तो दुर्भाग्य से आज ही दोपहर को बम्बई फ्लाई करना पड़ रहा है, वहाँ एक बड़ा जरूरी काम आ पड़ा है। जहाँ तक होगा परसों लौट आऊँगा, पर अहिल्या तो है ही, वह तुम्हें किसी प्रकार का कष्ट नहीं होने देगी। क्यों, है ना बेटी? सर्वेश्वर अपलक दृष्टि से उसे देख रहा था। एक ही रात में वह विलक्षण लड़की कैसी बदल गई थी। लगता था बड़ी आंखें तरल होकर और फैल गई हैं। चेहरे का चंपई रंग भोर की लुनाई में और भी खिल आया था। सामान्य सी तांत की डोरीदार साड़ी के आंचल को संभालती उसकी सुडौल बाहों की गोलाई सर्वेश्वर के गले में गहर सा अटका रही थी। जी में आ रहा था अभी उसे कंधे पर बिठाकर उड़ा ले चलें, यह हाथ मेरे होंगे, वह सोच रहा था। यह गर्वीली गर्दन मोड़कर मैं अपनी छाती पर टिका लूँगा। इन रसीले अधरों का स्पर्श कितना मधुर होगा। लज्जा से कांपती उस अनुपम सुंदरी के साहचर्य की कल्पना भी कैसी मादक थी। पास ही बैठी रहे ऐसा वह मन ही मन मना रहा था, पर न जाने कैसे उसकी मनौती अहिल्या ने भांप ली थी।
वह बसंती को खींचकर बोली, आप चलिए जीजा जी, आपका सामान कमरे में लगा दूँ। मैंने चाय लगवाने के लिए कह दिया है। अपने ही कमरे में दो पलंग बिछाकर अहिल्या ने खिड़कियों पर नए धुले पर्दे लगा दिए थे। कमरे की स्वच्छता ही उसकी एकमात्र सज्जा थी। खिड़की से कई गगनचुंबी अट्टालिकाएँ दिख रही थी। यह मेरा कमरा है जीजा जी, आप लोग इसमें बड़े आराम से रहिएगा। साथ ही में गुसलखाना है और इस छोटे बरामदे में बड़ी प्यारी धूप सुबह ही सुबह आ जाती है। उसने एक द्वार खोला तो सचमुच एक छोटा सा लोहे के जंगलों से घिरा बरामदा निकल आया। धरणीधर सासा दोनों हाथ जोड़कर उसके सामने खड़ा हो गया। और जो करो साली जीव, चाय हमें हमारे कमरे में ही पिला देना। कहीं पीने में पहाड़ी अभ्यास से सुड़ुक सुड़ुक पी गया तो तुम्हारे फॉरेन सर्विस के भावी पतिदेव गोली से उड़ा देंगे। सुना है बड़े कायदे कानून वाले आदमी हैं। दोहाई साली जियो। अहिल्या इस बार हँसी नहीं, उदास होकर उसने सिर झुका लिया। जीजा जी, आप और चाहे जो कुछ करें, उस रिश्ते का जिक्र मत कीजिए। आपसे कसम खाकर कह रही हूँ, पापा ने मुझे कल तक इस विषय में कुछ नहीं बतलाया था। उसने भारी गले से कहा। कहिए क्या हो रहा है? कहता सर्वेश्वर बड़ी आत्मीयता से उनके बीच खड़ा हो गया। सक पकाकर बसंती पति के और निकट खिसक कर बैठ गई और अहिल्या चाय ले आती हूँ कहकर बाहर चली गई। खा पीकर धरणीधर और सर्वेश्वर को लेकर कर्नल अपने ऑफिस चले गए। बसंती घूम घूम कर पूरे मकान की परिक्रमा कर थक कर लेटी थी। अहिल्या उसके पास बैठी उसके ससुराल की बातें सुन रही थी। कितना अंतर था पहले की बातों में। जिस सास की प्रशंसा करते करते बसंती नहीं थकती थी, उसका उल्लेख करते ही उसकी आंखें डबडबा आईं। अम्मा ठीक ही तो कहती थी कि नई नई बहू से सास और ससुराल की प्रशंसा सुनकर कोई भी माँ आश्वस्त नहीं होती। नई गाय को नौ पूले घास, अम्मा कहा करती थी। वही हुआ अहिल्या, मैं नई ब्याह के आई तो सास जी ने पलंग से पैर नीचे नहीं धरने दिया, पर जब दो महीने बाद ये मुझे लिवाने आए तो बरस पड़ी। असल में चाहती थी कि मैं उन्हीं के पास रहूं। इन्हें भी तो खाने पीने की तकलीफ थी। मैं जिद करके आ भी नहीं पाती। वह तो इन्हें ढाई घंटे की चढ़ गई। बड़ी ननद ने खूब कोरी कोरी सुनाई। अब के गई तो बोली भी नहीं। कुछ काम भी करने अगर मैं जाती तो झटक कर कहती, रहने भी दो बोझियो, क्यों तकलीफ करती हो? तुम तो हमारी मेहमान हो, नैनीताल का सीजन देखने आई हो, जाओ फ्लैट घूमाओ, बैंड सुनाओ। क्या बताऊं अहिल्या, वहाँ रहती हूँ तो इन्हें गुस्सा आ जाता है, इनके साथ चली आती हूँ तो फिर दिन रात ताने सुनने पड़ते हैं। उधर आमा की तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी, फिर दौरे पड़ने लगे थे। अम्मा अकेली जा नहीं पा रही थी, इसी से बाबूजी मुझे लिवाने आए, पर ससुराल वालों ने बाबूजी को भी नहीं छोड़ा। खूब कोरी कोरी सुना दी कि जाइए अपने दामाद से ही पूछ आइए, हम कौन होते हैं भेजने वाले। आमा की तबीयत क्या ज़्यादा ख़राब है? अहिल्या जिस व्यक्ति की कुशल पूछना चाह रही थी, भोली बसंती समझ नहीं पाई। अरे हाँ, वही दौरे पागलपन के पड़ते हैं। कभी तेरा नाम लेकर चीखती पुकारती है कि बहू को लिवाने राजू क्यों नहीं आता, क्या झगड़ कर गई है?
कभी नानी जी को पुकारती हैं। असल में अफीम अब जुटती नहीं, बस उसी के मारे बौरा जाती हैं। अब तो उन्हें भगवान मुक्ति दे देता तो अच्छा था। घर छोड़ने को मानती नहीं हैं। अहिल्या अब नहीं रह सकी। क्यों, राजूदा वाली बात क्या उन्हें नहीं बताई? तूने कुछ लिखा था ना? पूछते ही वह स्वयं अपने गर्म गालों से दग्ध हो उठी। राजूदा अब कहाँ है? एक लंबी सांस खींचकर बसंती ने आंखें फेरकर आंसू छिपाने की चेष्टा की। उसी प्रयास में उसकी गोरी नाक लाल हो उठी। अहिल्या जैसे उसके इसी उत्तर के लिए तैयार थी। कई दिनों पूर्व उसके इस प्रश्न का उत्तर स्वयं उसकी अंतरात्मा ने दे दिया था। उसी दिन जिस घड़ी उसने डोरीन को अपनी बहन के लड़के के लिए फूट फूट कर रोते देखा था। चुशुल में राजूदा थे। जब भारी हमला हुआ हम लोगों को खटका हो गया था, पर कई दिनों तक कोई खबर नहीं आई। फिर मामा जी लखनऊ गए। वहाँ उनके साले एक मेजर जोशी हैं, उन्होंने खबर लगवाई। पता लगा जिस टुकड़ी के साथ राजूदा गए थे उसका एक भी जवान नहीं लौटा। फिर क्या करते, शस्त्र से मारे गए व्यक्ति की जो क्रिया होती है वही निपटाकर तेरहवीं कर दी। मुझे तो अभी भी नहीं लगता अहिल्या, ऐसा लगता है कि कभी भी द्वार खोलकर हंसते खड़े हो जाएंगे। वह आंखें पोंछ ही रही थी कि धरणीधर का कंठस्वर सुनाई पड़ा। अचकचाकर उसने आंखें पोंछ ली और साड़ी ठीक कर बैठ गई। वाह हो साली जी, कक्का जी का ऑफिस क्या व्हाइट हाउस से कुछ कम है? तुम्हारे श्रीमान जी तो वहीं से अपने एक परिचित मित्र के यहाँ चले गए। सुना कोई पर्वतीय सज्जन है, किसी बाहर की लड़की से ब्याह कर यहीं हिंदुस्तान मोटर्स में बहुत बड़े अफसर हैं। कह गए रात का खाना खाकर ही लौटेंगे। बेचारे तुम्हें भी अपने मित्र के यहाँ ले जाने को तड़प रहे थे, पर शायद फिर साहस नहीं हुआ। कक्का जी तो वहीं से चले गए। अब हमें इजाज़त दो, हम भी अपना काम निपटाएं। कैसा काम जीजा जी? अभी तो थक कर आए हैं, लेटिए। लेक व्यू की तरफ चलिएगा शाम को। पूछती है कैसा काम? आपने क्या सोचा हम तफरी के लिए कलकत्ता आए? राम भजो, ऐसा समय किसके पास है? मेरी छोटी बहन शन्नो की एक जगह बातचीत चल रही है। लड़का यहीं महिंद्रा एंड महिंद्रा में है। बाप कहते हैं लड़का राजी है तो उन्हें आपत्ति नहीं है। ओ तो आप लड़के को राजी करने आए हैं, पर वह क्या आपकी सूरत पर ही रीझ कर हामी भर देगा? मंद मंद मुस्कुराती अहिल्या उसे छेड़कर उठ गई। नहीं हो साली जो, सोचा था तुम्हें दिखाकर कह दूंगा यही मेरी बहन है। हाँ जी हाँ, मेरी बहन ऐसी मुफ्त की है जिसे चाह दिखा दिया। बसंती की पलकें अभी भी आंसुओं से गीली थी, पर नरम दिल की भोली अल्हड़ किशोरी जितनी ही जल्दी रो पड़ती थी उतनी ही जल्दी वह हंसना भी जानती थी। आज की कथा यहीं तक, आगे की कथा अगले भाग में सुनेंगे। अगर आपको ये चैनल अच्छा लग रहा हो तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने मित्रों के साथ शेयर भी कीजिए और लाइक तो अवश्य ही कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।